नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय शेख आपका अपने इस यूट्यूब चैनल railway ज्ञान में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों को एक नई खुशखबरी सुना दूं कि railway में group d का वैकेंसी बहुत जल्द ही आने वाली है और इस नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं। और ये आप लोगों को जनवरी के, इसमें देखिए लेटर में क्या लिखा हुआ है, 2024 railway group D recruitment. The Railway Recruitment Board invited online application form from eligible candidate for Railway Group D recruitment 2024। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर वैकेंसी आने वाली है। इसके लिए क्वालिफिकेशन टेंथ एंड आईटीआई। दोस्तों, जो अप्रेंटिस किए हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि उनका अप्रेंटिस वालों का नंबर जो है बहुत कम मार्क्स पर फाइनल हो जाता है। जिन्होंने अप्रेंटिस किया है उन्हें भी बहुत अच्छा न्यूज़ है, और जिन्होंने टेंथ पास की है उनके लिए group d का जो है अच्छा खासी वैकेंसी मिल जाएगी। इसमें आप लोग देख सकते हैं ऑनलाइन डेट जो इसका होगा जनवरी के लास्ट तक टेंटेटिव है, और जो है कि लास्ट जनवरी तक ऑनलाइन एप्लीकेशन होने लगेंगे और लास्ट डेट इसका फरवरी 2024 तक रहेगा। ठीक है, तो इसमें एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पोस्ट है। अगर आप group d में, रेलवे ग्रुप d में आना चाहते हैं तो आपके लिए एक नया अवसर है और इसमें बहुत सारा पोस्ट है। प्रेफरेंस के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल सत्रह पोस्ट दिखाया गया है, जिसमें असिस्टेंट वर्कशॉप पोस्ट है, असिस्टेंट ब्रिज है, असिस्टेंट सी एन डब्ल्यू है, assistant depot store, assistant loco shed diesel, उसके बाद assistant loco shed, assistant operation electrical, assistant pointsman, postman, signal and telecom, assistant track machine, T L and A C, workshop, T R D, और यहाँ पे जो है हॉस्पिटल असिस्टेंट और ये ट्रैक मेंटेनर पोस्ट है। तो दोस्तों, ये ट्रैक मेंटेनर का जो पोस्ट है, आप इसे जिनका जिन्होंने सिविल इंजीनियर से डिप्लोमा किया है, अगर वो ट्रैक मेंटेनर में भी भर्ती हैं तो उन्हें आगे जेई में जाने का अवसर मिल सकता है। तो दोस्तों, ये टोटल सत्रह पोस्ट है। आपको ऑप्शन फॉर्म में दिया रहेगा, आप अपना पोस्ट चूज करके आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। और इसमें जो है railway group D zone wise vacancy है 2024 में, बहुत अच्छा अवसर मिल गया है और आप इसे फेक ना समझें, क्योंकि जल्द ही 2024 में चुनाव भी है और बहुत सारी वैकेंसी भी मिलने वाली है। तो अगर आप जनरल कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं railway का, तो अभी से ही लग जाइए, ठीक है। और इसके लिए group d एज लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं 18 से 33 वर्ष 1 जनवरी 2024 के हिसाब से रहेगा और उसमें पाँच वर्ष का छूट भी है S C S T and S C S T category के लिए पाँच वर्ष और ओ बी सी के लिए थ्री वर्ष। और यहाँ पे पहले रिटर्न होता है, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है, जिसमें मेल कैंडिडेट के लिए एक किलोमीटर दौड़ना पड़ता है चार मिनट पंद्रह सेकेंड में और सौ मीटर तक पैंतीस के जी वेट का वज़न लेकर दो मिनट में भागना होता है। और वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए जो महिला लोग होती हैं उन्हें एक किलोमीटर का दौड़ है पाँच मिनट चालीस सेकेंड में और उन्हें बीस के जी का वेट सौ मीटर लेके चलना पड़ता है। और क्वालिफिकेशन का बात करें तो टेंथ एंड आईटीआई वालों के लिए, और इसमें जो है सिलेबस होता है तो जनरल साइंस हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया। टोटल सौ क्वेश्चन, टाइमिंग नौ मिनट रहेगा। अब इसमें मार्क्स के हिसाब से दिया हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, सब मिक्स क्वेश्चन रहेगा, लेकिन इतने सारे सब्जेक्ट रहेंगे, ठीक है। तो आप अभी से लग जाइए। और इसका जो है बेसिक group d का जो होता है सैलरी मिनिमम अठारह हज़ार रुपये बेसिक सैलरी होती है। और यदि आप तीन साल सर्विस कर लेते हैं तो आपको आगे बढ़ने का मौका मिलता है और आप कोई भी डिपार्टमेंट में जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसका जो है पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, एग्ज़ाम होता है, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, उसके बाद फिजिकल जो पास करते हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद मेडिकल एग्ज़ाम होता है, उसके बाद लास्ट फाइनल मेरिट बनता है और आपका ज्वाइनिंग किया जाता है। इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी जो होता है S C S T and P W D candidate के लिए दो सौ पचास रुपये और other O B C and general के लिए पाँच सौ रुपये, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है तो आप लोगों को जो है जल्द ही यानी कि जनवरी में ये नोटिफिकेशन आप लोगों को सरकारी वेबसाइट पे जैसा कि गूगल क्रोम ब्राउज़र में मिल जाएगा, वहाँ से आप सरकारी रिजल्ट में जाके इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी है, अगर आप रेलवे ग्रुप d का इंतज़ार कर रहे हैं तो आप अभी से लग जाइए। अगर डेली दो घंटा आप तैयारी करते हैं तो आपके आने वाले एग्ज़ाम के समय तक आप इसमें इस एग्ज़ाम को पास करते हैं और इसमें ज़्यादा नंबर नहीं लाना होता है, ओनली साठ से सत्तर नंबर लाइए और फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। धन्यवाद।